वेल्कम स्टुडेंट्स रिश्टोन एलिशीश में क्योशन 26 करेंगे तो देखो रिवेन्यू फ्रॉम उप्रेशन दे रखाए 12 लेक्स ग्रोश प्रोफिट 15% रिवेन्यू फ्रॉम उप्रेशन का है तो एक लाख असी अजार आ गया अब कोस्ट ओफ रिवेन्यू फ्रॉम अब कोस्ट ओफ रिवेन्यू फ्रॉम उप्रेशन में से ग्रोश प्रोफिट क्या करेंगे माइनस कर देंगे तो बारा लाख में से एक लाख असी अजार माइनस करेंगे तो दस लाख बीस अजार आगया आपका कोस्ट ओफ रिवेन्यू फ्रॉम उप्रॉम उप्रेशन ओ क्लोजिंग इनवेंटी दे रखे तो डिफ्रेंस one legs thirty six thousand बचेगा ओपनिंग इनवेंट्री अब आपने क्या करना है एवेड इनवेंट्री निकालना है ओपनिंग इनवेंट्री ब्लस Qs No. 57 में, revenue from operation दिया हूआ है, fourlets. Miscellaneous expenses एवरेज इनिमेंट्री दिया हूआ है, 55,000. दे रखा है दा रेट ऑफ रिवेन्यू फ्रों अप्रेशन रेट दे रखा है ग्रोस लोस का ग्रोस लोस दिया है यहां 10% रिवेन्यू फ्रों अप्रेशन का तो 4 लाग का 10% 40,000 रुपए हो गया ठीक है अब कोश्ट ओफ रिवेन्यू फ्रॉम ओपरेशन प्लस ग्रॉस लॉस तो 4,000,000 प्लस 40,000 कोश्ट आ गई 4,400,000 रुपए है ठीक है अब आपने क्या करना है आपने इन्वेंट्री ट्रनोवर रेश्यो निकालना है तो इन्वेंट्री ट्रनोवर रेश्यो हो जाएगा कोश्ट ओफ रिवेन्यू फ्रॉम ओपरेशन डिवाइड़ बाई एवरेज इन्वेंट्री तो 4,400,000 को आपने डिवाइड करना है पच्पन हजार से एट टाइम आपका आन्सुर आ जाएगा क्यूसर नंबर 58 पर चलेंगे परचेज फ्राइट मिसलेनियस एक्स्पेंसी रिवेन्यू फ्रॉम ओपरेशन क्लोजिंग इन्वेंट्री ग्रॉस्लोस 16 percent of revenue रिवेन्यू फ्रों ओप्रेशन दिया हुआ है फाइफ लेट्स ग्रोस लोस सिक्स्टीन पर्सेंट रिवेन्यू फ्रों ओप्रेशन का है तो पांच लाख इन्टू सिक्स्टीन अपॉन हंडर्ड ठीक है तो यह होजाएगा असी हजार रुपय है तो चोस्ट ओफ रिवेन्यू फ्रों कोप्रेशन होजाएगा रिवेन्यू फ्रों कोप्रेशन प्लस ग्रोस लोस तो पांच लाख प्लस असी हजार is equal to 5,80,000 ठेक है अब इसमें क्या कहा है अब इसमें कहा है cost of revenue from operation is equal to opening inventory plus purchase plus freight minus closing inventory तो देखिए यह है 5,80,000 opening inventory आपको given नहीं है निकालेंगे purchase आपको given है 5,70,000 freight आपको given है 20,000 रुपे closing inventory आपको given है 70,000 रुपे तो देखिए opening inventory plus 5,20,000 यह 5,80,000 है तो आपका जो opening inventory है वो अजयगा 60,000 रुपे है अब average inventory opening प्लस closing बाई 2 तो 60,000 प्लस 70,000 बटे 2 65,000 रुपा आगया inventory turnover ratio निकालेंगे cost of revenue from operation divided by average inventory 5,80,000 बटे 6.00 यह 65,000 ठीक है inventory turnover ratio निकालेंगे तो आपका जो opening inventory है वो तो कितना आ गया 60,000 रुपा आ गया अब 5,80,000 को आपने divide करना है 5,80,000 5,80,000 8.93 8.93 यह जाएगा आपका ठीक है 59 देखे question number 59 में revenue from operation है gross profit है opening inventory one-fourth of closing closing का one-fourth है closing है 40% revenue from operation तो देखे revenue from operation दिया हुआ है two legs closing inventory जो है 2,00,000 revenue from operation का 40% है 80,000 रुपा है opening inventory जो है यह revenue from operation का one-fourth है ठीक है नहीं 40% है और जो यह है closing inventory का one-fourth है तो 80,000 का one-fourth 20,000 रुपा आ गया average inventory निकालेंगे opening inventory plus closing inventory by two 20,000 plus 80,000 बटे दो 50,000 रुपा है खीक है अब देखें इसमें क्या करेंगे इसमें हमने average inventory निकाल लिया आगे क्या दे रखा है 25% अब देखें gross profit revenue from operation का 25% है तो 2,00,000 into 25 वटे 100 50,000 रुपा आगया gross profit cost of revenue from operation revenue from operation minus gross profit तो 2,00,000 minus 50,000 is equal to 1,00,000 50,000 यह आपका आगया cost अब आपने क्या करना है inventory turnover ratio निकालना है तो cost of revenue from operation divided by average inventory तो 1,00,000 पचास जार और average inventory है आपका 50,000 तो तो देखेंगे 60 नमबर देखेंगे inventory to no ratio निकालना है cash revenue from operation credit revenue from operation तो देखें revenue from operation is equal to cash revenue from operation plus credit revenue from operation इसके बाद gross profit अब देखें यहाँ पर change हो गया gross profit 25% cost का दिया हुआ है तो हमें तो revenue from operation मालूम है और यह cost है तो यह ज़्यादा होता है तो निचे प्लस कर देंगे ठीक है तो 2 लेक्स आ गया gross profit ठीक है अब हम क्या करेंगे cost of revenue from operation is equal to revenue from operation minus gross profit तो 10 लेक्स minus 2 लेक्स 8 लेक्स इसके बाद देखो opening inventory 3 टाइम ओफ ओपनिंग इन्वेंट्री और closing opening इन्वेंट्री 10 परसेंट ओफ कोस्ट ओफ रिविन्यों तो ओपनिंग इन्वेंट्री देखेंगे 10 परसेंट ओफ कोस्ट तो कोस्ट है आपकी इन्वेंट्री इन्टू 3 असी हजार इन्टू 3 असी हजार इन्टू 3 टू लेक्स 40,000 आगया एवरेज इन्वेंट्री निकालेंगे opening इन्वेंट्री प्लस closing इन्वेंट्री बाइटू तो असी हजार प्लस दो लाग चालीस हजार बटे दो एक लाग साथ हजार रुपए आपका आगया एवरेज इन्वेंट्री अब हम क्या करेंगे इन्वेंट्री ट्रनोवर एश्यो cost of revenue from operation divided by average इन्वेंट्री तो 8 लेक्स divided by 1 लेक्स 60,000 आपका आजाएगा 5 ताइब revenue from operation gross profit inventory ट्रनोवर एश्यो अब देखिए revenue from operation दियावाए है तो हम क्या करेंगे इन्वेंट्री ट्रनोवर एश्यो cost of revenue from operation divided by average inventory तो देखिए inventory ट्रनोवर एश्यो दे रखा है 7 ताइम ठीक है cost revenue from operation minus gross profit तो 7 लेक्स minus 1 लेक्स 40,000 is equal to 5 लेक्स 60,000 तो 5 लेक्स 60,000 divided by average inventory अब देखिए cross multiply करेंगे 7 average inventory is equal to 5 लेक्स 60,000 तो average inventory अब का आगया 80,000 अब क्या दिया हुए है find out the value of closing inventory find out the value of closing inventory if closing inventory is 16,000 more than opening inventory देखिए let opening inventory x closing inventory x plus 16,000 16,000 जाद है तो average inventory के आएगा x x plus 16,000 divided by 2 यानि 2 x plus 16,000 बटे 2 ये आपकी average inventory आगई और ये किस के बराबर है 80,000 के बराबर तो 2 x 2 x plus 16,000 by 2 is equal to 80,000 2 x plus 16,000 is equal to 1 x 60,000 2 x is equal to 1 x 60,000 minus 16,000 2 x is equal to 1,040 4,000 तो x की value आगई 70 2,000 तो ये आपका आगया opening inventory अब closing inventory 16,000 जाद है तो 72,000 plus 16,000 88,000 रुपे ये आपका closing inventory बन जाएगा और ये आपका क्या बन गया opening inventory बन गया 62 देखेंगे cash revenue from operation credit revenue from operation तो देखेंगे revenue from operation cash revenue from operation plus credit revenue from operation 1,00,000 plus 5,00,000 is equal to 6,00,000 gross profit रुपेज 1,00,20,000 cost revenue from operation minus gross profit तो 6,00,000 minus 1,00,000 20,000 is equal to 4,00,000 अब देखेंगे inventory turnover ratio inventory turnover ratio is equal to cost of revenue from operation divided by average inventory तो ये दे रखा है 4,00,000 4,00,80,000 बटे average inventory cross multiply करेंगे तो average inventory 4 average inventory 4,00,80,000 average inventory आजाएगा 1,00,20,000 अब देखेंगे इसमें condition दे रखी है क्या condition दे रखी है सबसे पहला case दे रखा है number 1 closing inventory 1,00,000 अब देखेंगे closing inventory 1,00,000 तो हम क्या करेंगे opening inventory let opening inventory x closing inventory x plus 1,00,000 average inventory आजाएगा x x plus 1,00,000 by 2 किसके बराबर है 1,00,000 20,000 के बराबर है तो देखेंगे 2 x plus 1,00,000 is equal to 2,00,000 2 x is equal to 1,00,000 40,000 x is equal to 70,000 यह तो x की value आगई यह तो आगए opening inventory की value अब closing inventory के लिए opening inventory plus 1,00,000 1,00,000 यह क्या आगए closing inventory आगए अब इसमें जो second case है second case क्या है closing inventory two time देखें let opening inventory x closing inventory 2 x two time दिया हुए है average inventory x plus 2 x by 2 is equal to 1,00,000 20,000 तो यह हो गया 3 x is equal to 2,00,000 40,000 तो x की value आगई 80,000 रूपय यह तो opening inventory आगए और यह 2 x का मतला 1,00,000 60,000 यह क्या आगए closing inventory आगए अब देखो third point इसमें क्या खाआ है third point का है two time more let opening inventory x closing inventory two time more x plus 2 x यानि 3 x average inventory x plus 3 x by 2 is equal to 1 lex 20,000 4 x is equal to 2 lex 40,000 x is equal to 60,000 तो 60,000 तो हो गया आपका opening inventory और 3 x की value रेंगे तो 1,80,000 रूपय यह आपका क्या आगया closing inventory आगया आप fourth point में let opening inventory x closing inventory three time है तो 3 x लेंगे average inventory x plus 3 x by 2 is equal to 80,000 तो 4 x is equal to 1 lex नहीं यह है आपका 1 lex 20,000 20,000 तो 2 lex 40,000 x is equal to वही 60,000 और 3 x is equal to 1 lex 60,000 यह opening inventory आगया यह आपका क्या आगया closing inventory आगया कितना टाइम कितना टाइम हो